हलो एबरीवन वेल्कम यू तो आवर यूट्यूब चैनल पैरिस्टडी ओंलाइन आज दियास वीडियो क्लास एट्थ रेशनल नंबर एक्सरसाइज 1.4 फोर्थ पार्ट आपा सौलव करन जा रहे हैं क्वेस्टन वेच्च की करया है राइट दा फॉल्विंग रैशनल नंबर्स इन्दा स्टेंडर्ड फॉर्म हों देखो स्टेंडर्ड फॉर्म केड़ी हुं दिया है रैशनल नंबर दी स्टेंडर्ड फॉर्म केड़ी हुं दिया है यहन्नू पास सिंप्लेस्ट फॉर्म भी क सकते हैं हुण simplest form all दिया जिन्दे वेच जो rational नंबर दा numerator and denominator उपरवाली टरम ते थरलेवाला नंबर ठीक है दो मादा HCF किन्ना उना चीदा 1 न उना चीदा ओके that means nothing should be common between numerator and denominator उपरवाले ते थरलेवाली नंबर दे वेच कुछ भी common नी उना चीदा except 1 मतलब दो मादा highest common factor किन्ना उना चीदा 1 जो भी होर common है उन्हों आपके cancel करांगे that means standard formula मतलब किया है दो मादा HCF किन्ना उना चीदा 1 उना चीदा कुछ भी दो मादे विच common नी उना चाहिदा ता पाण question नों explain कर दे है कि मैं solve करांगे देखो सब तो पहला first a part अपने को 12 divided by 18 12 divided by 18 नों आपके करना है खतम करना है ठीक है अपा यह देखना है इन्हों standard form देवेच कि मैं किता जा सकता है तो हुन देखो दो मेथड है पहला मेथड है direct cutting कर दनी केड़ेट नमबर देखो पर जानदा आपा direct कर दांगे पर कुछ बच्चा नों जिमें किया है calculation थोड़ी tough लग दिया ओना लिए ओखा है ठीक है तो कि मैं करसा देखो देखो ब्रेक करांगे अपा अपां कि यह नमबर नू ब्रेक करांगे बिल्कुल simplest form देवेच प्राइम फेक्टर देवेच ब्रेक करांगे यह किनना आगया अपने कोल 6 आगया अगेन 2 ते गया 3 आगया अगेन 3 ते गया किनना आगया 1 आगया तट 12 नू ब्रेक कर लिया 2 multiply 2 multiply 3 उस्त बाद आगया 18 18 किनना आगया 1 तो अपने कोल प्राइम फेक्टराइजिशन की आगया 2 इंटो 3 इंटो 3 आगया धिक है यह चीज आगी आपने कोल हुं जो cancel हुनदा cancel कर दो बाकि अपने कोल किया आजेगा अंसर आजेगा टू नल टू कट है गया थ्री नल ट्री कट है गया बाकि अपने कोल अंसर किरना आगया टू दिवाइड बाए थ्री ओके डाट इस दा सिंप्लेस्ट फॉर्म टू टे थ्री दे विच कुछ भी कॉमन नहीं था दे आर को प्राइम नंबर्स ओके टू टू टे थ्री को प्राइम नंबर बन गे धाट मेंस दो आजेगा हैस्ट कॉमन फेक्टर के ना आ गया वन आ गय तो देट इस दा स्टेंडर फॉर्म यह अपने कोल की यह स्टेंडर फॉर्म है पर जिन्हों यह लांग मेथड लग दा लेंथी लग रहा है ओग यह दुजा मेथड यूज कर सकते दूजा मेथड की है होन अपनु पते हैं 12 डिवाइड बाए 18 जिन्हों कटिंग करने हो द किन्हा आ गया 3 सो सेंपल अंसवर इस टूँ डिवाइड बाए 3 ता इस तरी के नाल अपने कोल सेंपल अंसवर आगया 2 डिवाइड बाए 3 ठीक है यह अपने कोल की यह आगया सेंपलेस्ट फॉर्म आगये पर जिन्नानों की यह ए तफ लग दाय कटिंग करने नहीं आओ द दाओ किया ब्रेक करके देख सकता है ओके उसतो बाद नेक्स्ट सेकेंड पार्ट माइनस 399 डिवाइड बाए 603 अपने कोल क्वेस्टन है माइनस 399 डिवाइड बाए कितना 603 ता पाइनों किया कटिंग करांगे पहला देखो 3 दे टेबल नुँ फॉलो कर दाय कि नहीं मतल 3 दे टेबल च 21 आओदा है यह थैड मीन्स अपने रिवाइड कर सकते है ठले बाढ़ा चेक करांगे 6 प्लस 0 प्लस 3 किनना आगया 9 आगया 3 दे टेबल च 9 आओदा है यह थैड मीन्स ए नंबर भी किया 3 दे टेबल थै किनना आगया माइनस 133 डिवाइड बाए किनना आगा 201 ठीक है उपर दा किनना आगा 133 थले किनना आगा 201 और 133 ते 201 दे विच कुछ भी कॉम्मन नहीं है that means that is the final answer ओके अग्या आपने आपने डिवाइड नहीं कर सकते कुछ भी और कॉम्मन नहीं है किसे नमबर ते आपने डिवाइड नहीं कर सकते so that is the final answer ए थ्री थे टेबल ते की होगे अपने को डिवाइड होगे next next आगे अपने को 63 डिवाइड बाए माइनस 140 63 डिवाइड बाए माइनस 140 हून देखो यह 3 ते जानता है पर यह नमबर 3 ते नहीं जा रहा क्योंकि देखो 6 प्लस 3 किना आगया 9 यह ता डिविजी बाए 3 लाइड पर जहाप है चेक करिए 1 प्लस 4 प्लस 0 यह किना बन गया 5 यह डिविजी बाएड नहीं है जब पर 140 नू 7 नल डिवाइड करिये तक किनना आगया 20 पर साइन किया माइनस ता अपने को ल किया आगया माइनस दा आगया so that is the simplest form मैंनू किया 7 दे टेबल दे उपर डिवाइड कीता ठीक है आपा चेक करांगे स्टाइडिंग करांगे पर 2 तों 2 नल डिवाइड हो रहा है पर उपर वाइड नी हो रहा है उस्त बाद 3 नल चेक कीता उपर वाइड हो रहा है थले वाइड नी हो रहा है उस्त बाद 5 नल कीता थले वाइड हो रहा है उपर वाइड नी हो रहा है उस्त बाद आपा चेक कीता 11 ते, फिर भी 9 दा 13 ते, फिर 17, फिर 19, 23 इस तरह आपा चाल दे जाओंगे, अपा प्राइम नम्बरा थे mostly किया, डिवाइड करांगे, ओके, ता अपने कोल आंसर के ना आगा, 9 डिवाइड बाए, माइनस 20, नेक्स्ट, डी पार्ट, नेक्स्ट आगा, अपने कोल डी 24, माइनस 8 डिवाइड बाए 24, होन देखो, पहला आपा 2 ते टेबल ते डिवाइड किता, 4 तू जा 8, 12 तू जा किरना हो गया, 24, उसतो बाद, अगेन 2 ते, माइनस 2 डिवाइड बाए 6, 2 तू जा 4, 6 तू जा 12, उसतो बाद अगेन आपा 2 ते डिवाइड किता, ता आंसर क पर जेतानों 8 दा टेबल डिरेक्ट होंदा है, ता 8 बन जा 8, 8 3 या 24, ता अपना फाइनल आंसूर किन्ना आगया, minus 1 by 3, that is the simplest और standard form, simplest form, okay, यह अपने कोल की आगी, simplest form या standard form आगी, उस्तो बाल, last question, last part अपने कोल, minus 121 divided by minus 143, सब तो पहला कम की करना, दो में minus दा पोग पाओ, इननों खतम करो, minus 4 minus की हो गया, खतम हो गया, बक्की किन्ना आगया, 121 by 143, यह आगया, होणा आपा चेक करांगे, जब पर 2 ते चेक करिये, नहीं हो रहा, 3 ते चेक करांगे, 1 plus 2, 3 plus 1, 4, 3 ते भी नहीं हो रहा, 5 ते भी नहीं हो रहा, क्योंकि divisibility rule ता नुचंगी तरह याद होने चाहिए, चेक करने वास्ते, ठीक है, उस्तो बाद 7 ते भी नहीं हो रहा, उस्तो बाद 11 ते जब पाद चेक करिये, 11 11 जा, 121, 11 13 जा, 143, ता अपन आंसर के नहाग है, 11 डिवाइड बाए 30, ठीक है, तो देट इस दा स्टेंड़ फोर्म और सिंप्लस्ट फोर्म, ता इस दा स्टेंड़ फोर्म, ओके, यह अपने कोल की आगी, स्टेंड़ फोर्म आगी, ता तुसी त्यान रखना है, पहला दो नहीं हो चेक करना है, फिर 3 फिर 5, फिर 7, 11, 13, 17, 19, 23, एस तरा तुसी चेक कर देजने, डिविजीबिल्टी रूल तो नो चंगी दरा, क्लीर होने चाहिदा, केड़े, नंबर केड़े, नंबर नाल डिवाइड हो सकता है, नेक्स्ट वीडियो देवे, चैपा फिफ्ट पार्ट नों सौलव करांगे, रशनल नंबर दो